अबू आसिम आजमी की रेली में सांसल प्रिया सरोज का हुआ आगमन यह लोग आएं कि अबू आसिम को हरा देंगे यह मिल करके अबू आसिम आदमी का कुछ नहीं कर सकते कुछ भिगाड नहीं सकते आप देखिएगा बेस तैस तारी को जिस दिन बैलट पेपर खुलेगा न उस दिन अबू आसिम अबू आसिम अबू आसिम पहले ते जादा मुंबई के मानखोर्द शिवाजी नगर विधानसवा से सपा के बैनरतले चुनाव लड़ रहे वर्तमान मानखोर्द शिवाजी नगर सपा विधायक अबू आसिम आजमी की पदियात्रा निकाली गई जिसमें काफी संख्या में लोग मौजूद रहे इस रैली में उत्ते प्रदेश से कई समाजवादी पार्टी के निता शामिल हुए वही समाजवादी पार्टी की सांसत प्रिया सरोज बाग विधायक तूफानी सरोज भी मौजूद रहे जिन्होंने अपनी मौजूदगी दर्जगर रैली में चार चांद लगा दी यह रैली मानखुर्द के मंडला इंद्रा नगर से निकल कर समझे मंडला तक चली देखिए एक रिपोर्ट है कि इस बार का जो लड़ाई है वो दो दिगजों के बीच में होते हुए नज़र आ रहा है यह रैली निकाली गई है स्वेम गया सुद्धिन से जोकी तालका देख से वह भी नज़र आ रहा है मडम क्या नाम है आपका हमारा नाम प्रियास रोज है सांसत मचली शहर से हैं सांसत कहां की हैं मचली शहर जानपूर के हैं क्या कुछ इससीति रहेगे इस बार अबु आजमी जी को जिताए और खोके की सरकार हटाई है क्योंकि जनता समझ चुकी है कि ये केवल ये सविधा के विरोध काम कर रहे हैं और जनता को ठगने के काम करें केवल उद्योफ वक्तियों का विकास कर रहे हैं इस बार जो इस्तिती बनी अखले सियादो जी की उत्तर प्रदेश की चुनाओं में कैसी इस्तिती यहां भी वह इसी ही इस्तिती बनने वाली है क्या कुछ कहना कहीं कहीं कहा जा सकता है कि समाजवादी पार्टी का बढ़ता हुआ बिस्तार नजर आ रहा है अबू आसिम के वज़े से क्या कुछ रहे हैं बुलकुल महराश्ट्रा में उनका है और हम यह भी कहेंगे कि अबू आजमी को जिताइए और वह हमेशा मान समान की बात करें कि ह 15 साल से विढ़ाय करें हम समों पूरा उमीद है कि जो खोकें की सरकारे खिलाफ खड़े हो जीतेंगे भी सर क्या कुछ इस्तिती है इस बहुत अच्छी है जंता इन धोखे वाजों को अच्छी तरह समझ गई है कि इनके कथनी और करनी में क्या अंतर है पहले तो जंता नही बाते हैं या डबल इंजन एक मूँसे कुछ बोलता है घृत शली नियत क्या है चाती क्या है हिंदुत का मुद्दा लगा करके हिंदुत के आड में जो है ओट ले करके किस तरह से बैकवर्ट दरीत का हितों का हनन करती है इस बात को जो है देश का पूरा सुद्ध समा अच्छी तरह भाजपा को जान गया है तरो लुष्ट वाल आप उटर प्रदेश की राज़नीत को देखते हैं वकूवीश समस्जें आ और महराज की संक्या में उत्तर् प्रदेश की पौस्द così नहीं है सब जासा है तु ओत्तरक्रदेश क्या जला नहीं जहां को अतरप्रदेश नहीं देए महारास्था में भी लोग कोई मुकाबिला है नहीं अबू आसिम आदमी बहुत ज्यादा ओटों से जीत रहे हैं कि लड़ाई तो दो दिगजों के बीच में कोई लडाई नहीं है आगे यह यह लोग आएं कि अबू आसिम को हरा देंगे यह मिल करके अबू आसिम आदमी का कुछ नहीं कर सकते कुछ भीगाड नहीं सकते आप देखिएगा बेस्ता 23 तारी को जिस दिन बाइलट पेपर खुलेगा ना उस दिन अबू आसिम अबू आसिम अबू आसिम पहले से जादा जो ओटों से जीतेंगे इंशालला अबू आसिम राजमी जो कि समाजवा के लिए कि पहले तो सबसे पहले आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हम को टाइम ने जा रहे हैं ये लोग गुम्राह कर रहे जो लोग वो खुद बिल में घुज जाएंगे 20 तारीक के बाद जिस दिन रिजल्ट आ जाएगा और यहां की जनता यह जनता इलाब बता रहा है कि जनाब अबू आसिम आजमी साहब बहुत भारी मतों से जीतने जा रहे हैं यह ड्रक के कारोबारी लोग जो है ना यह सब बि अन्होंने हल किया है कि विरोधी पस्द हो जाएंगे और सब भाग के चले जाएंगे किनारे जो कुछ सामने लड़ रहे हैं दीपक और सूरज की बात है आजमी साहब सूरज है इनकी अवकाद नहीं है सामने खड़े होकर के बात कर लें आजमी साहब देश के नेता हैं यह तो उसी तरीके से अबू हासिम आजमी की सिती बनने वाली है क्या कुछ कहना है बिलकुल बनने वाली है पीडिये हमारे साथ चल रहा है यहां की हिंदू मुस्लिम सिक्षाई सब असब लोग जल रहे हैं गोंड़ा बस्ती सिद्दार नगर दिवरिया आजमगर पूरा जंस आजमी साहब चुनाल जीतने जा रहे हैं और आने वाली तेश तारीक को एक तमसब हवा साफ हो जाएंगे सब लोग के